आज ले चलता हूँ आपको अपने बचपन में। बहुत छोटा बचपन नहीं, स्कूल के ज़माने की जब छठी, सातवीं, आठवीं कक्षा की बात है, तो उन दिनों ये हिंदी साहित्य की एक किताब हुआ करती थी जो स्कूल में पढ़ाई जाती थी। आपको भी याद होगा जो मेरे कॉन्टेम्परेरीज़ हैं, राष्ट्र भारती या बाल भारती, और ये कविता उन सब कविताओं में इतनी स्ट्रांग थी कि सबको रटी हुई थी। और लेकिन आजकल की जनरेशन शायद ये कविता कभी सुनी है या नहीं सुनी है, कह नहीं सकते। मैं चाहता हूँ कि आप इसको सुनें, मैं इसको नरेट करना चाह रहा हूँ। और आज के ज़माने में ये और भी प्रासंगिक है क्योंकि कविता का शीर्षक है Aaram Karo. मेरा नाम Dr. Piyush Gupta है, मैं प्रोफेसर हूँ मेडिकल कॉलेज में, पढ़ाता हूँ बच्चों को। तो चिकित्सा विज्ञान की बात है, लेकिन जो इसके अलग एक मेरी दुनिया है, मुझे बचपन से ही शौक रहा था कि कवि सम्मेलन में जाने का और कविताएं सुनने का। बहुत सारी कविताएं अब भी याद हैं, पढ़ता था, सुनता था, कंठस्थ कर लेता था। अब बहुत ज़्यादा तो याद नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी हैं जो दिलो दिमाग पर बसी हुई हैं। मैं चाहता हूं कि मैं उनको आपके साथ शेयर करूं और मैं इसी तरह से ये कविता जो जो दिमाग में आती जाएगी आपके साथ शेयर करता जाऊंगा। इस श्रृंखला में आज हम पहली कविता आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूं, Aaram Karo, श्री Gopalprasad Vyas जी की लिखी हुई। एक मित्र मिले, एक मित्र मिले बोले, लाला तुम किस चक्की का खाते हो, इस डेढ़ छटाक के राशन में भी तोंद बढ़ाए जाते हो। क्या रखा मांस बढ़ाने में, क्या रखा मांस बढ़ाने में है मनहूस, अकल से काम करो, संक्रांति काल की बेला है, मर मिटो जगत में नाम करो। हम बोले रहने दो लेक्चर, हम बोले रहने दो लेक्चर, पुरुषों को मत बदनाम करो, इस दौड़ धूप में क्या रखा, Aaram Karo Aaram Karo. आराम जिंदगी की कुंजी, आराम जिंदगी की कुंजी, इससे न तपेदिक होती है। आराम सुधा की एक बूंद तन का दुबलापन खोती है। AARAM SHABD MEIN RAAM CHHIPA, AARAM SHABD MEIN RAAM CHHIPA, जो भव बंधन को खोता है। AARAM शब्द का ज्ञाता तो बिरला ही योगी होता है। मैं इसीलिए तुम्हें समझाता हूं, मेरे अनुभव से काम करो, ये जीवन यौवन क्षण भंगुर, Aaram Karo Aaram Karo. यदि करना ही कुछ पड़ जाए, यदि करना ही कुछ पड़ जाए तो अधिक न तुम उत्पात करो। यदि करना ही कुछ पड़ जाए तो अधिक न तुम उत्पात करो, अपने घर में बैठे बैठे बस लंबी लंबी बात करो। यदि करना ही कुछ पड़ जाए, यदि करना ही कुछ पड़ जाए तो अधिक न तुम उत्पात करो, अपने घर में बैठे बैठे बस लंबी लंबी बात करो। करने धरने में क्या रखा, करने धरने में क्या रखा, जो रखा बात बनाने में, जो होठ हिलाने में रस है वो कहाँ है हाथ हिलाने में।
तुम मुझसे पूछो, तुम मुझसे पूछो बतलाऊं, है मजा मूर्ख कहलाने में। तुम मुझसे पूछो बतलाऊं, है मजा मूर्ख कहलाने में। जीवन जागृति में क्या रखा, जो रखा है सो जाने में। मैं यही सोचकर पास अक्ल के कम ही जाया करता हूं। मैं यही सोचकर पास अकल के कम ही जाया करता हूं। जो बुद्धिमान जन होते हैं उनसे कतराया करता हूं। दिए जलने से पहले ही घर में आ जाया करता हूं। जो मिलता है खा लेता हूं, चुपके सो जाया करता हूं। मेरी गीता में लिखा हुआ, मेरी गीता में लिखा हुआ जो सच्चे योगी होते हैं वो कम से कम बारह घंटे तो बेफिक्री से सोते हैं। अदवायन खिंची खाट में जो, अदवायन खिंची खाट में जो पड़ते ही आनंद आता है, वो सात स्वर्ग अपवर्ग मोक्ष से भी ऊपर उठ जाता है। जब सुख की नींद कड़ा तकिया इस सर के नीचे आता है, सच कहता हूं इस सर में इंजन जैसा लग जाता है। मैं मेल ट्रेन हो जाता हूं, बुद्धि भी फक फक करती है, भावों का रस हो जाता है, कविता सब उमड़ी पड़ती है। दिमाग में ख्याल तभी आते हैं, क्रिएटिविटी तभी बनती है जब मैं खाट पर पड़ा हूं और आराम से छत की ओर ताक रहा हूं। मैं औरों की तो नहीं बात पहले अपनी ही लेता हूं। मैं औरों की तो नहीं बात पहले ही अपनी लेता हूं। मैं पड़ा खाट पर बूटों को ऊंटों की उपमा देता हूं। मैं खटरागी हूं, मैं खटरागी हूं, मुझको तो खटिया में बंद फूटते हैं, छत की कड़ियां गिनते गिनते छंदों के बंद टूटते हैं। मैं इसीलिए तो कहता हूं, मैं इसीलिए तो कहता हूं, मेरे अनुभव से काम करो, ये खाट बिछा लो आंगन में, लेटो बैठो Aaram Karo. तो दोस्तों, अगर आपको ये कविता पसंद आई और इसका जो संदेश है Aaram Karo, एक व्यंग है छुपा हुआ, आपको पसंद आया, आप चाहते हैं कि आपके दोस्त भी सुने, तो इस कविता को शेयर करना मत भूलिएगा। और फिर मिलते हैं एक और नई कविता के साथ कुछ समय बाद। नमस्कार।